हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे CCH vs SYL के बीच में जो मुकाबला खेला जाएगा, यानी Chattogram Challengers versus Sylhet Sunrisers के बीच में जो मुकाबला खेला जाएगा बीपीएल का आज का दूसरा मुकाबला, इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो देखिएगा। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस की सारी अपडेट और इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आएगा वो सब हम आपको अपने Telegram Channel पर देंगे, तो Telegram Channel से जुड़ना मत भूलना, क्योंकि सारी जो भी अपडेट्स हैं वो आपको वहीं मिलेंगी और इस वीडियो के बाद भी जो न्यूज़ आएगा वो भी वहीं मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने आपको लिंक दे दिया है अपने Telegram Channel का, वहाँ से आप हमारे Telegram Channel पर आ सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आप पूरी देखिएगा, आपको बहुत सारी इन्फो मिल जाएगी जो कि आप आपको टीम बनाने में बेहद मदद करेगी और आप लोग अपनी खुद की टीम बना सकते हैं विद कॉन्फिडेंस अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे पिच रिपोर्ट की। चटगोरम का ये ग्राउंड है, वही ग्राउंड जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ। इस वीडियो से पहले भी हमने इसका पहला मैच कवर किया है, उसमें भी मैंने आपको बता बता रखा है कि ये मैच जनरली बल्लेबाजों के लिए ठीक ठाक रहता है और पेस और स्पिन डिपार्टमेंट की बात करें तो ओवरऑल बैलेंस सपोर्ट रहता है, लेकिन स्लाइटली एडवांटेज फॉर बल्लेबाज। अब अगर टीम बहुत ही ख़राब खेले तो हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन देखो इस टूर्नामेंट से पहले 2019 में एक टूर्नामेंट खेला गया था, यही उसमें जो पांच मुकाबले लास्ट के पांच मुकाबले खेले गए थे, चेजिंग टीम ने काफ़ी अच्छा किया था, पांचों मुकाबले जीते थे और एक सौ बासठ फर्स्ट इनिंग का, एक सौ सड़सठ सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर रहा था। स्पिनर और पेसर्स ऑलमोस्ट बराबर का कर रहे थे हेल्प, क्योंकि स्पिनर्स वैसे भी कम खेलते हैं, पेसर्स डेथ में भी आते हैं बॉलिंग करने, पावर प्ले में भी कभी-कभी पेसर्स बॉलिंग करते हैं, तो वहाँ पे विकेट गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा अगर पेसर्स का ज़्यादा विकेट है और स्पिनर्स का कम भी है तो भी आप बैलेंस सपोर्ट मान सकते हैं। अभी देखो इस सीज़न क्या हुआ है, जो दोनों मुकाबले खेले गए दोनों मुकाबले चेजिंग टीम ने जीते हैं, 160 के समथिंग एवरेज स्कोर रहा है। अब एक चीज़ का ध्यान देना, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि चेजिंग टीम ही ये मुकाबला भी जीतेगी। अगर यहाँ पे 200 प्लस भी स्कोर जाता है फर्स्ट इनिंग में तो देखो ज़रूरी नहीं है कि 200 प्लस स्कोर जा रहा है तो वो चेज होगा, ऐसा भी नहीं है, प्रेशर पहले ही आ जाता है। तो दिक्कत ये रहता है कि जब मैं ये बोलता हूँ कि चेजिंग टीम अच्छा कर रही है तो लोग डेफिनेटली मान लेते हैं कि डेफिनेटली ही चेजिंग टीम जीतेगी, ऐसा नहीं है। आप लोगों को ये देखना है कि चांसेस क्या बनते हैं, ठीक है, क्या हम लोग को लग, क्या इस पिच पे हो रहा है लास्ट के कुछ मैचेस में, ना कि ये आपको मान लेना है, ठीक है। हम आपको सिर्फ पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं और जो पिछले मैचेस में हुआ है वो मैं आपको बताता हूँ, तो उसके चांसेस रहते हैं होने के, बट वो कंफर्म नहीं होता है, ठीक है। और स्पिन और पेसर्स आप देखेंगे तो जैसा मैंने आपको बताया कि बैलेंस्ड सपोर्ट है, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ मुझे न्यूज़ मिलती है पिच के रिलेटेड तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा। अब देखो चटगोरम चैलेंजर्स की बात करें तो इन्होंने चार मुकाबले खेले हैं, दो जीते हैं, दो हारे हैं। इनके पास आप देखना एक ही लेफ्ट हैंडर है टॉप ऑर्डर में, आफिफ हुसैन, बाकी एक नीचे शमीम हुसैन है। ऑफ स्पिनर की बात करें, Will Jacks, Afif Hossain bowling तो डालते हैं ऑफ स्पिन, लेकिन ये ओकेशनली बॉलिंग डालते हैं। जो इनके मेन बॉलर हैं वो है मेहदी हसन।
ठीक है। मेहदी हसन बॉलिंग डाल रहे हैं ऑफ स्पिन की। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनके पास नासुम अहमद है, बैनी हावेल बॉलिंग है इनके पास, उसके बाद यहाँ शरीफुल इस्लाम और रहमान राजा, ये लोग इनके मेन गेंदबाज हैं जो कि बॉलिंग डाल रहे हैं। अब हम इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देखते हैं तो वो है के लेवाइस, उसके बाद Will Jacks हैं, शब्बीर रहमान है, Mehidy Hasan Miraz, Benny Howell, Shoriful Islam and Nasum Ahmed. Rahman Raza ये परफॉर्म कर सकते हैं अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे, क्योंकि ये डेथ में आ सकते हैं एक आध ओवर लेके, ठीक है। आफिफ हुसैन ने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया, थोड़े कंसिस्टेंट नहीं रहते लेकिन टैलेंटेड बल्लेबाज है। अब इनके जो ओपन बॉलर की बात करें, नासुम अहमद, मेहदी हसन, शरीफुल इस्लाम। डेथ में शरीफुल इस्लाम का कंफर्म्ड ऑलमोस्ट है, बाकी मेहदी हसन मिराज भी आ रहे हैं एक आध ओवर लेके और रहमान रजा भी आते हैं, ठीक है। अब इनके लिए जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालता है वो देखो कौन कौन है, नासुम अहमद है, मेहदी हसन मिराज है, शरीफुल इस्लाम है, रहमान रेजा और बेनी हावल, यही लोग हैं। बाकी Will Jacks कभी कभार एक आध ओवर डालते हैं लेकिन अभी नहीं डाल रहे हैं, मैक्सिमम ओवर यही पांच बॉलर्स इनके डालते हैं। अब इनके आप लोग स्टैट्स वाइज प्लेयर्स देख सकते हैं, मतलब हर एक हर एक प्लेयर के नाम के आगे तो निशान नहीं लगा हुआ दिखेगा आपको, किसी किसी प्लेयर के नाम के आगे निशान लगा हुआ दिखेगा, यानी वो प्लेयर अच्छा स्टैट्स रखता है और वो इम्पोर्टेंट प्लेयर है अपनी टीम का। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना। और अदरवाइज़ कोई भी प्लेयर चेंज होता है, नया प्लेयर खेलता है, तो मैं उसका स्टैट्स आपको टेलीग्राम पे देने की कोशिश करूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। साइलेट सनराइजर्स की बात करें तो ये तीन मुकाबले खेले हैं, एक जीते हैं, दो हारे हैं। अब इनके पास भी आप देखेंगे तो एक ही लेफ्ट हैंडर है और इसके बाद इनके देखो ऊपर भी जो है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स नासुम अहमद थे, यहाँ पे सनाजुल इस्लाम है, इनके पास नजमुल इस्लाम एक और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है बॉलर, लेकिन उन्होंने लास्ट मैच में खिलाया नहीं। अगर ये खेलेंगे तो मस्ट हैव पिक रहेंगे। दूसरी बात यहाँ पे अगर मैं बताऊँ, सनाजुल इस्लाम को खिलाया गया था लेकिन ये थोड़े से एवरेज बॉलर है। इनके पास ऑफ स्पिनर है सोहाग गाजी और मोसद्दक हुसैन, लेकिन इन लोगों का बॉलिंग में इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मान सकता हूँ क्योंकि सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स अधिक हैं, ठीक है। यहाँ पे भी राइट हैंडर्स अधिक है तो ऑफ स्पिन का जो बॉलिंग है, हालांकि जो एक रेपुटेटेड बॉलर हो उसको आप अपनी टीम में लेके चलना, ये चीज़ ध्यान रखना। बाकी वैसे ऑफ स्पिनर जिनके ओवर कट सकते हैं जो पार्ट टाइमर होते हैं, ठीक है, राइट हैंडर्स के सामने। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो L Simmons, Colin Ingram, Bopara, Mosaddek Hossain, Taskin Ahmed इनकी टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बट एनामुल हक और मोहम्मद मिथुन ये भी टैलेंटेड बल्लेबाज है, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रहते हैं। बाकी मुख्तार अली इनके टीम के एक अच्छे बॉलर है, बट पता नहीं क्यों इनको डेथ में गेंदबाजी नहीं मिल रही है, इनकी टीम इनको क्यों खिला रही है फिर, क्योंकि इनके पास पार्ट टाइमर का ज़्यादा यूज़ हुआ जा रहा है इनकी टीम में, ठीक है। अब ऐसा क्यों हो रहा है पता नहीं, बट मुख्तार अली एक टैलेंटेड बॉलर है, अगर इनको बॉलिंग डेथ में मिलेगी तो, ठीक है। उसके बाद अब इनके ओपन बॉलर देख सकते हैं, डेथ में तास्किन अहमद है, बाकी मुख्तार अली और बाबू भी हो सकते हैं क्योंकि लास्ट मैच में यही आए थे।
वैसे इनकी टीम लास्ट मैच सत्रहवें ओवर में ही हार गई थी, ठीक है। अब इनकी टीम के लिए जो अच्छे खासे ओवर डालते हैं, देखो एक तास्किन अहमद है, सुहाग गाजी लास्ट के तीन मैचेस से चार चार ओवर डाल रहे हैं। हालांकि लास्ट मैच में भी राइट हैंडर्स अच्छे खासे थे, फिर भी इन्होंने पूरे चार ओवर डाले, तो इस मैच में भी राइट हैंडर्स हैं, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इतना इफेक्टिव बॉलिंग तो नहीं रहेगा, लेकिन हाँ राइट हैंडर के सामने ये बॉलिंग डाल रहे हैं तो इनकी टीम इन पर भरोसा दिखा रही है, तो फिर से आपको लगता है, हाँ फिर से ऐसा लगता है कि चार ओवर पूरे डाल सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं कंफर्म नहीं हूँ कि विकेट मिलेगा कि नहीं, क्योंकि राइट हैंडर से उतने विकेट टेकिंग बॉलर्स नहीं है ये। बाकी यहाँ पे सामने राइट हैंडर्स है और उतने विकेट टेकिंग बॉलर्स नहीं है ये। उसके बाद यहाँ पे बाब ये थोड़े से एवरेज मोसद्दक हुसैन एक आध ओवर कट कर लेते हैं, मुख्तार अली के ओवर कट हो रहे हैं, नजमुल इस्लाम खेले नहीं, अगर खेलेंगे तो चार ओवर डालेंगे कंफर्म है। यहाँ पे लास्ट मैच में बोपारा को जो है तीन ओवर की गेंदबाजी मिली थी, ये चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना। और एस इस्लाम को दो ही ओवर की गेंदबाजी मिली थी, जिसमें बहुत जम के पिटाई हो गई थी इनकी। अगर एन इस्लाम खेल गए तो ये एक अच्छे खासे बॉलर रहेंगे, जिसमें तीन विकेट और चार विकेट इन्होंने लिए हुए हैं। इनके टीम के रिसेंट स्कोर और लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आपने देख लिया। अब प्लेयर वाइज स्टैट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। हर एक प्लेयर का स्टैट्स आपके सामने है, यदि कोई न्यू प्लेयर खेलेगा तो आपको वहाँ से इसका डेटा मिल जाएगा। तो प्लीज़ अगर नहीं भी जुड़ रहे, नहीं भी देख पा रहे हैं आप, कोई बात नहीं, टेलीग्राम से जुड़े हैं, आपको जो भी न्यू प्लेयर खेलेगा मैं टेलीग्राम पर डेटा प्रोवाइड करवा देता हूँ। अब देखो सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मेहदी हसन मिराज, बेनी हवल और मुसद्दक हुसैन ये लोग अच्छे हो सकते हैं। ग्रैंड लीग में आप लोग किस, किसको ट्राई कर सकते हैं ये चीज़ आप थोड़ा सा देखना यहाँ पे। एनामल हक, मोहम्मद मिथुन, ये दोनों ही टॉप बॉर्डर के बल्लेबाज हैं, बट दोनों का ही फॉर्म ख़राब है, लेकिन इनकन्सिस्टेंट रहते हैं, लेकिन अगर अच्छा कर गए तो फिर ये आपके लिए जीएल चॉइस बन जाएंगे। उसके बाद शब्बीर रहमान बहुत कम लोग ले रहे हैं, हालांकि शब्बीर रहमान उतनी अच्छी फॉर्म में तो नहीं है, लेकिन फिर भी बीस तीस रन ईजिली बना के दे सकते हैं। रवि बोपारा लास्ट मैच में ये बॉलिंग भी डाले तीन ओवर, उसके बाद यहाँ पे आपने देखा होगा कि बल्लेबाजी में भी इनको प्रमोट किया जाता है, लेकिन ये फॉर्म में नहीं है, लेकिन एज अ बल्लेबाज बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं। कॉलिन इंग्राम लास्ट मैच में फ्लॉप हुए, अब काफ़ी लोग इनको ड्रॉप करेंगे, बट एज अ प्लेयर आप इन लोगों को जरूर ट्राई करना है ग्रैंड लीग्स में। अब मैं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो के के लेवाइस और Will Jacks में से किसी एक को जरूर ट्राई कर लेना, इवन दोनों को अलग अलग टीम में ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद एल सिमंस और डेथ बॉलर्स, और डेथ बॉलर्स में से भी ऐसे जैसे जैसे मैंने आपको बताया कि एक तो जैसे कि यहाँ पे सब लोग का ध्यान रहेगा, जैसे अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कराती है, आ, इनका नाम क्या है, साइलेंट सनराइजर्स, तो यहाँ पे टास्किन अहमद का सब पे ध्यान रहेगा, बट मुख्तार अली पे या बाबू पे किसी का ध्यान नहीं रहेगा। तो इनको ट्राई करना कि ये लोग डेथ में अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी डाले तो आप इन लोगों को एज अ प्लेयर लें या फिर as a vice captain, but इनको एज अ कैप्टन ट्राई कर सकते हैं तास्किन अहमद को। दूसरी बात कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ग्रैंड लीग में ये आपके बहुत काम आएगा। जैसे अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग डाल रही है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो शरीफुल इस्लाम को सब ट्राई करेंगे as a captain as a vice captain. But Reza और रहमान और यहाँ से मोहम्मद मेहदी हसन मिराज, इन लोगों को कोई नहीं ट्राई करेगा। सॉरी, मेहदी हसन मिराज को तो वैसे भी सब ट्राई करेंगे, ये तो ऑलराउंडर है। रेजा और रहमान को कोई नहीं ट्राई करेगा, एज अ प्लेयर भी बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, बट आप जीएल में एज अ प्लेयर तो ट्राई करना ही करना है, एज अ वीसी भी ट्राई कर सकते हैं अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो। डेथ बॉलर से मेरा ये मतलब रहता है, ठीक है। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। दोस्तों ये टीम जो है आप कहीं पे भी किसी भी साइड पे खेलते हैं वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा। काफ़ी लोग बोलते हैं क्रेडिट का इशू आएगा, भाई मेरे को नहीं समझ में आता है कहाँ से क्रेडिट का इशू आता है। अगर आता भी है तो मैं आपको बता देता हूँ कि ड्रीम इलेवन पे इतना क्रेडिट बचा है, आप इसमें ये प्लेयर लेना, यहाँ पे मेरे पास क्रेडिट है तो मैं ये प्लेयर ले रहा हूँ, मैं ये बता के भी चलता हूँ, लेकिन फिर भी पता नहीं कहाँ से मैं, मैं सारी चीज़ें चेक करके वीडियो बनाता हूँ भाई, ट्रस्ट मी मैं बोल रहा हूँ यही आप सेम टीम ड्रीम इलेवन पर बनाएंगे कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान रखना। देखो यहाँ पे मैंने केनर लेविस को लिया हुआ है अभी के लिए, हालांकि इनका फॉर्म अच्छा नहीं है, हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, लेकिन कीपिंग करेंगे और ओपन करेंगे तो मैं जनरली ऐसे प्लेयर को लेके चला जाता हूँ। उसके बाद एनामल हक और मोहम्मद मिथुन, ये दोनों देखो टैलेंटेड प्लेयर हैं, साथ ज़्यादा टैलेंटेड बात करें तो मोहम्मद मिथुन है, उसके बाद एनामल हक है, बट एनामल हक क्या ये जो है कीपिंग भी कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा एडवांटेज रहेगा इनका। तो आप इन दोनों में से अगर किसी ट्रम्प पिक प्लेयर को ट्राई करना चाहते हैं तो दोनों को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, दोनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, ठीक है। बट मैंने अभी नहीं लिया हुआ। यहाँ पे देखेंगे तो मैंने Will Jacks को लिया हुआ है, बल्लेबाजों के लिए ठीक ठाक विकेट लग रही है तो मैंने Will Jacks को लिया हुआ है। हालांकि Will Jacks भी एक हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, बट ऐसे विकेट पे इनसे परफॉर्मेंस की उम्मीद आप कर सकते हैं। एल सिमंस ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, जब मैंने लास्ट मैच में इनको वीसी का ऑप्शन दिया था तो काफ़ी लोग मुझे मतलब ट्रोल कर रहे थे, बट बात मैं अगर आपको बताऊं तो ये इनकी जेन्युइनिटी और इनका परफॉर्मेंस आपने लास्ट मैच में देखा होगा, जो सेंचुरी इन्होंने जड़ी, तब शायद उनको जवाब मिल गया होगा कि मैंने इनको वीसी का ऑप्शन क्यों दिया था। तो एक अच्छे खासे प्लेयर हैं, most of the time performance नहीं कर पाते हैं, लेकिन जब बल्लेबाजों के लिए अच्छा विकेट रहता है, जैसे विकेट पे इन्होंने शतक मारा, तो वैसे विकेट पे इनको आप ज़रूर कंसीडर किया करो। मुसद्दक हुसैन क्या है कि थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेते हैं, हालांकि ऑफ स्पिनर है और सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स अच्छे खासे हैं, ठीक है। हालांकि बॉलिंग से विकेट लेने के चांसेस कम हो जाते हैं, लेकिन ये प्लेयर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो कप्तानी कर रहे हैं, बॉलिंग ज़रूर डालेंगे, एक आध ओवर ही डालें लेकिन डालेंगे ज़रूर, और एज ए हिटर है, अगर इनकी बैटिंग ऑर्डर कॉलेज होती है या फिर भी आ, मतलब इनकी बैटिंग ऑर्डर में इनका बैटिंग नहीं भी आ पाता, लास्ट के कुछ मैच लास्ट के कुछ ओवर्स भी, भी अगर इनकी बैटिंग आती है तो हिटिंग कर सकते हैं, एबिलिटी है इनमें, इसलिए मैंने लिया हुआ है क्योंकि बल्ले और गेंद दोनों से परफॉर्मेंस कर सकते हैं, और एक कप्तान है तो कप्तान एक अहम रोल निभाता है ऐसे डोमेस्टिक लीग्स में, ठीक है। उसके बाद देखो कॉलिन इंग्राम और रवि बोपारा। अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं तो रवि बोपारा को मैं तभी लूँगा, देखो रवि बोपारा को मैंने इसलिए लिया हुआ है, इन्होंने लास्ट मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी डाली और कॉलिन इंग्राम से जस्ट नीचे बल्लेबाजी करने आए, तो इनका डबल एडवांटेज रहेगा। बट ये डबल एडवांटेज कब सिंगल एडवांटेज में तब्दील होगा, जब साइलेट सनराइजर्स की तरफ से यहाँ पे अगर ये लोग खिला लिए नजमल इस्लाम को, ठीक है, तब हो सकता है कि नजमुल इस्लाम पूरे चार ओवर डालेंगे। और लास्ट मैच में ये लोग ने नजमुल इस्लाम को नहीं खिलाया था तो सनाजुल इस्लाम थोड़े महंगे साबित हुए थे, तो वो ओवर्स कंप्लीट करने के लिए। और यहाँ पे जो है सोहाग गाजी ने भी हालांकि पूरे चार ओवर डाले ज़रूर थे, लेकिन ये उतना सक्सेस नहीं रहे थे। तो बोपारा जैसे स्लो बॉलर को, ये है मीडियम पेसर लेकिन उतने इनके पास गति नहीं रहती है, तो उस टाइप के गेंदबाज भी सक्सेस हो जाते हैं इस टाइप के पिचेस पे, तो इनको बॉलिंग दी गई थी, ठीक है। लेकिन अगर सना नजमुल इस्लाम खेल गए और इनकी टीम में इनके पास अच्छे खासे बॉलर्स अवेलेबल है, तब मैं इनको नहीं लूँगा, तब मैं कॉलिन इंग्राम को ही लूँगा। क्योंकि अगर नजमल इस्लाम खेल गए तो इनके पास बॉलिंग ऑप्शन देखिए आप कितने ज़्यादा हो जाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सातवें ऑप्शन होते हैं रवि बोपारा। और इनमें से अगर किसी एक के जगह पर नजमल इस्लाम खेल गए तो फिर आप समझिएगा कि फिर इनके ओवर पूरे नहीं होने वाले, क्योंकि यहाँ से ये लोग बाबू के ओवर और मुख्तार अली के ओवर हमेशा काटते हैं और सनाजुल इस्लाम के ओवर भी हमेशा काटते हैं। तो हो सकता है जो इनके ओवर कट रहे हैं जो तीन बॉलर के, बाबू और उसके बाद मुख्तार अली और सनाजुल इस्लाम, तो ये बोपारा को ओवर मिल सकता है। बट अगर नजमल इस्लाम खेल गए तो उनको ओवर मिलना मुश्किल हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखना। उस सिचुएशन में हम कॉलिन इंग्राम को लेंगे रवि बोपारा के प्लेस पे। शब्बीर रहमान आपके लिए एक ट्रम्प एक प्लेयर हो सकते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम 20 से 30 के बीच में स्कोरिंग करके दे देते हैं, अभी फॉर्म नहीं है, नहीं तो बड़ा स्कोर करने में भी क्षमता रखते हैं और इंटरनेशनल क्रिकेट टीम से भी खेल चुके हैं, तो ज़्यादा आप ये मत समझिएगा कि ख़राब प्लेयर है, एक बेहतरीन प्लेयर है, बट वही है फॉर्म नहीं है अभी के लिए। उसके बाद यहाँ पे बेनी हॉवेल है, Benny Howell must have pick, चार ओवर गेंदबाजी प्लस लास्ट में आके हिटिंग। उसके बाद Mehidy Hasan Miraz must have pick, Mehidy Hasan Miraz अपनी टीम के लिए चार ओवर गेंदबाजी डेथ में भी आ रहे हैं और बल्ले से भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, विकेट टेकिंग स्पिनर है, क्वालिटी स्पिनर है, सामने राइट हैंडर्स अधिक है बट फिर भी ये क्वालिटी स्पिनर है, चार ओवर डालेंगे, बल्ले से भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि डेथ में भी आ रहे हैं, ये कप्तान है तो डेथ में भी आ रहे हैं बॉलिंग डालने, तो इसीलिए एक मस्ट have pick है। अब देखो आफिफ सोहाग गाजी की बात करें, मैंने इनको एक मैच में ड्रॉप किया था, ठीक है, तो मतलब हाँ हो सकता है ऐसे प्लेयर्स 10 में से 2 मैच में परफॉर्म कर जाते हैं, ठीक है, लेकिन जब हम 10 में से 2 मैच में नहीं लेते हैं उन 2 मैच में, तो वो हमको भारी पड़ जाता है और वही मेरे साथ हुआ था उस मैच में। लेकिन अगले मैच में आपने देखा होगा सामने वाली टीम राइट हैंडर्स अधिक बैट्समैन रखी थी, लेकिन फिर भी ये ऑफ स्पिनर थे। हालांकि इनकी टीम इन पे भरोसा दिखा रही है, इनको 4 ओवर कंप्लीट मिले थे, लेकिन ये काफ़ी महंगे साबित हुए हैं, 4 ओवर में 36 रन दिया। और दूसरी बात, इतने विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज नहीं है, एक एवरेज ऑलराउंडर है। बट अब बात आती है तो भाई तुमने क्यों लिया है? मैंने इसलिए लिया है क्योंकि 4 ओवर कंप्लीट मिल रहे हैं इनको, इनकी टीम भरोसा दिखा रही है, 4 ओवर दे रही है, तो मैंने ले लिया है। हालांकि इतने इफेक्ट, इतना मैं इनसे उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स अधिक है, बट 4 ओवर कर रहे हैं तो पूरे चार ओवर में विकेट मिलने के चांसेस रहते हैं। दूसरी बात कि बल्ले से भी अगर पॉइंट्स दे गए तो एक अच्छा खासा पॉइंट हो जाएगा, एक विकेट भी निकाल लिया तो, इसीलिए मैंने लिया हुआ है। अदरवाइज़ ये उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहते हैं, आप इन पे ईजिली रिस्क ले सकते हैं। इनके जगह पे आप चाहें तो कॉलिन इंग्राम को भी ले सकते हैं, ठीक है, बट मैंने नहीं लिया हुआ है। या फिर आप जो मैंने आपको ट्रम्प पिक बताया था, शब्बीर रहमान, एनामुल हक और मोहम्मद मिथुन, इनको ट्राई कर सकते हैं, बट मैंने इनके साथ गया हूँ। देखो आफिफ हुसैन वन डाउन बल्लेबाजी करने आते हैं, टैलेंटेड बल्लेबाज है नो डाउट, बट ये थोड़े से इनकंसिस्टेंट रहते हैं, इस वजह से मैंने नहीं लिया हुआ है। बाकी नीचे उतना अच्छा कोई ऑप्शन है नहीं, मुख्तार अली को ये लोग मौका नहीं दे रहे इतने अच्छे बॉलर को। नेशनल टी ट्वेंटी कप में और वैसे जगहों पे इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया हुआ है। फाइनल अपडेट आपको Telegram Channel पे मिलेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाके जुड़ जाइएगा। दोस्तों यहाँ पे हम बात करें तो तास्किन अहमद मस्ट हैव पिक रहेंगे अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो। उसके बाद नासुम अहमद किसी भी इनिंग में इनकी टीम बॉलिंग करे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से सामने राइट हैंडर्स अधिक हैं, जरूर लेके चलिएगा। शरीफुल इस्लाम किसी भी इनिंग में विकेट निकालने की क्षमता रखते हैं। फर्स्ट इनिंग में अगर इनकी बॉलिंग आई तो वीसी के भी अच्छे ऑप्शन एंड डेथ में आएंगे। इसके अलावा देखो नजमुल इस्लाम अगर खेल गए तो ज़्यादा सोचना नहीं है, नजमुल इस्लाम को उठा लेना है। मैंने ये जो सनाजुल इस्लाम इनके ओवर करते हैं तो ज़्यादा और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, हालांकि सामने वाले टीम में राइट हैंडर्स अधिक हैं, बट ये उतने विकेट टेकिंग नेचर बॉलर नहीं है तो मैंने नहीं लिया हुआ है, ओवर्स भी कट जाते हैं इनके। मैंने रेजा उर रहमान को लिया हुआ है। देखो रेजा उर रहमान की टीम अगर पहले बॉलिंग कराएगी तो ही मैं इनको लूँगा, अदरवाइज़ मैं इनके जगह पे तास्किन अहमद को ले लूँगा। और यहाँ पे अगर नजमुल इस्लाम खेले तो मैं इनको ही लूँगा, ठीक है, क्योंकि एक विकेट टेकिंग बॉलर है और अभी तक दो मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं। बाकी नीचे कोई इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। तो दोस्तों अभी के लिए तो ये टीम बन रही है जहाँ पे कप्तानी मैंने मेहदी हसन मिराज, वाइस कप्तानी बेनी हवेल, बाकी आप चाहें तो मुसद्दक हुसैन को वीसी बना सकते हैं, आप चाहें तो एल सिमंस को बना सकते हैं, ठीक है। ग्रैंड लीग में जो मैंने आपको कुछ कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन बताए थे, Will Jacks हो गए, के लवाइस हो गए, उसके बाद डेथ बॉलर्स हो गए, उन लोगों को ट्राई जरूर करना। अब इसमें चेंज हो सकता है, रवि बोपारा की जगह कॉलिन इंग्राम आ सकते हैं, रेजाउर रहमान की जगह तास्किन अहमद या नजमुल इस्लाम आ सकते हैं। तो ये अकॉर्डिंग टू टॉस मैंने आपको सारी चीज़ें समझाई है, होप करता हूँ आपको समझ आया होगा। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करना और फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए।